प्यारे बच्चों, सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है, राम राम है। मैं आ गया हूँ आपके लिए। बहुत बच्चों का कमेंट था कि एएलपी TECHNICIAN का सर फुल एनालिसिस कर दीजिए, जो बच्चे इसकी तैयारी कर रहे हैं, कौन भर सकते हैं, क्या प्रोसेस है, क्या स्टेप होंगे, क्या क्या एग्जाम में पूछा जाएगा, कितने लेवल पे एग्जाम होगा और कैसे कैसे हमको इसकी तैयारी करनी है। मैं इसका पूरा डिटेल इस वीडियो में करने वाला हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, RRB ALP TECHNICIAN full analysis आपके सामने है, गौर फरमाइएगा। पहला सीबीटी वन होगा, ये सबके लिए है, एएलपी TECHNICIAN दोनों के लिए ये सीबीटी वन पहले होगा, उसकी जिसको आप पीटी कह सकते हैं। उसके बाद आपका मेंस होगा जिसको आप सीबीटी टू कहते हैं। ये भी यहाँ से जो बच्चे, ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, क्वालिफाई सिर्फ इसमें करना है, इसका मेरिट से कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद आपको जब आप क्वालिफाई करोगे, इसमें बहुत सारे बच्चे छंट जाएँगे, फिर जो बच्चे सेलेक्ट होंगे वो सीबीटी टू देंगे, और सीबीटी टू देने के बाद यहाँ पर TECHNICIAN का मेरिट बन जाता है। लेकिन अगर आप एएलपी के लिए भी अप्लाई किए हैं तो आपको साइको भी देना पड़ेगा, ठीक है। यानी तीन स्टेप हो गया सीबीटी एएलपी के लिए तीन स्टेप, सीबीटी वन, सीबीटी टू और साइको, या आप कह सकते हैं पीटी, मेंस और साइको। हम सबके सिलेबस पर भी चर्चा करेंगे कि क्या-क्या मामला है। और अगर हम बात करें एएलपी के लिए तो ये कितने स्टेप हो गए, तीन स्टेप। TECHNICIAN के लिए दो step, CBT one and CBT two, या कह सकते हैं पीटी एंड मेंस। फिर हम चलते हैं सर सीबीटी वन पर चर्चा करते हैं कि सीबीटी वन की का क्या मामला है और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप बात करें तो डिप्लोमा और डिग्री वाले बच्चे इसको भर सकते हैं, जिसमें डिप्लोमा वाले और डिग्री यानी डिग्री मतलब बीटेक वाले बच्चे भी भर सकते हैं। इसलिए कंपटीशन थोड़ा सा हाई हो जाता है आईटीआई वाले बच्चों के लिए, क्योंकि डिग्री वाले बच्चे पहले अलाउड नहीं थे, लेकिन 2018 से इसको अलाउ कर दिया गया है। 2018 नहीं, 2014 से ही इसको अलाउ कर दिया गया है। 2018 में भी अलाउ था, अब आने वाले वैकेंसी में भी अलाउ रहेगा। तो मेरे दोस्त डिग्री मतलब हो गया बीटेक। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से जिन्होंने कर रखा है वो अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कर सकते हैं, मैकेनिकल इंजीनियरिंग से जिन्होंने डिप्लोमा या बीटेक कर रखा है वो कर सकते हैं, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वाले कर सकते हैं, और टेन प्लस टू विथ भौतिकी और गणित वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये जो बंदा है ना, ये बंदा सिर्फ TECHNICIAN के लिए अप्लाई कर सकता है, और ये जो बंदा है ना, ये सिर्फ और सिर्फ एएलपी के लिए अप्लाई कर सकता है। सर यहाँ पर कंडीशन लगा दिया गया है कि ये जो बीटेक वाले बंदे हैं ये सिर्फ एएलपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन प्लस टू लेवल पर जो TECHNICIAN होगा उसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं ये वाला।
ये लोग जो हैं ये प्लस टू TECHNICIAN पर ही मात्र अप्लाई कर सकते हैं। और प्लस टू TECHNICIAN वाले जो बच्चे हैं वो सिर्फ TECHNICIAN के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो एएलपी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। मैं फिर से बता दूँ, ये लोग सिर्फ एएलपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन प्लस टू लेवल का जो TECHNICIAN होगा, चूँकि इन्होंने प्लस टू कर रखा है तो ये लोग प्लस टू लेवल का TECHNICIAN भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी एएलपी आप प्लस टू लेवल का जो TECHNICIAN होगा, signal maintainer grade one, grade two, grade three, उसके लिए ये अप्लाई कर सकते हैं। और टेन प्लस टू वाले सिर्फ TECHNICIAN के लिए ये एएलपी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अब आते हैं नेक्स्ट पर, आईटीआई ट्रेड जिनके पास क्वालिफिकेशन है, उसमें इलेक्ट्रीशियन है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, उसके बाद आर्मेचर से जो लोग करते हैं, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग वाले हैं, मैकेनिक एंड रेडियो टीवी वाले हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल वाले हैं, ट्रैक्टर मैकेनिक वाले हैं, मैकेनिक डीजल वाले हैं, टर्नर है, मशीनिस्ट है, उसके बाद हीट इंजन है, उसके बाद आप मिल राइट मेंटेनेंस मैकेनिक वाले लोग हैं, ये सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं। यानी मेनली आप कह सकते हैं electrical, fitter, electronics, diesel, turner, welder, machinist, ये इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक, ये सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं। और ये लोग जो हैं ये एएलपी TECHNICIAN दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, ये एएलपी में भी और TECHNICIAN में भी। कुछ कुछ डीजल मैकेनिक वाले ओनली एएलपी में होते हैं, उनका TECHNICIAN में सीट बहुत कम होता है, निग्लिजिबल होता है, लेकिन होता है। लेकिन डीजल वाले जो भी बच्चे हैं वो एएलपी के सभी सीट के लिए एप्लीकेबल है, चाहे वो इलेक्ट्रिकल एएलपी हो चाहे वो डीजल एएलपी हो, दोनों के लिए डीजल वाले एप्लीकेबल होंगे। तो डीजल वालों को भी सोचने की जरूरत नहीं है। और इलेक्ट्रिकल फिटर वाले तो हर पोस्ट के लिए एप्लीकेबल होंगे, जो भी उनसे रिलेटेड पोस्ट होगा। उसके बाद फर्स्ट स्टेज सीबीटी की अगर हम बात करें तो कॉमन फॉर एएलपी TECHNICIAN, ये एएलपी TECHNICIAN दोनों के लिए ये एग्जाम होगा। फर्स्ट स्टेज हम सीबीटी वन की बात कर रहे हैं। फिर क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, मतलब सिर्फ इसमें पास करना होता है और आपको सीबीटी टू के लिए क्वालिफाई करना होता है। इसका मार्क्स मेरिट में काउंट नहीं होता है, इसका मार्क्स मैं क्लियर बता दूँ मेरिट में काउंट नहीं होता है। ये सिर्फ इसलिए जरूरी है ताकि आप सीबीटी टू में पहुँच सके। फिर यहाँ ड्यूरेशन इसका कितने देर का होता है, सीबीटी वन का साठ मिनट का होता है। नंबर ऑफ क्वेश्चन पचहत्तर होते हैं। Minimum percentage of marks for eligible in various categories जो है, यहाँ पर सर मैं थोड़ा बता दूँ कि मिनिमम कितना परसेंट मार्क्स आपको लाना होगा पचहत्तर में, आपको चालीस परसेंट मार्क्स लाना होगा, यानी तीस मार्क्स लाना होगा। तीस परसेंट मार्क्स लाना होगा ओबीसी वालों को, यूआर को चालीस परसेंट, ओबीसी को तीस परसेंट, एससी को तीस परसेंट और एसटी को पच्चीस परसेंट। यानी मार्क्स के आधार पर अगर देखें आउट ऑफ पचहत्तर तो यूआर को तीस नंबर लाना होगा, ओबीसी को बाईस दशमलव पांच और एससी को बाईस दशमलव पांच, एसटी को अठारह दशमलव पचहत्तर, ये मिनिमम लाना होगा। लेकिन पिछली बार ऐसा नहीं हुआ, इस कैटेगरी में बच्चे ही नहीं हो पाए क्योंकि इतना भी नंबर बच्चे नहीं ला पाए। आप सोच के देखिए कि पचहत्तर में तीस नंबर बच्चे नहीं ला पाए, पचहत्तर में बाईस दशमलव पांच नहीं ला पाए, अट्ठारह नंबर तक नहीं ला पाए। तो बाद में इसको जो है पंद्रह नंबर तक लेकर जाया गया जनरल वाले बच्चों को।
चार, तीस नंबर था कट ऑफ कि मिनिमम इतना आना चाहिए, ये क्वालिफाइंग इन नेचर था, मतलब सिर्फ इसमें क्वालिफाई करके आप सीबीटी टू में जाइए सर। लेकिन इसको लास्ट में घटा के चार बार रिजल्ट दिया गया और मात्र पंद्रह नंबर पर सिलेक्शन हुआ। यानी सीबीटी वन आपके लिए बहुत ज्यादा टेंशन की बात नहीं है, सीबीटी वन में तो आपका सिलेक्शन होना ही होना है, नहीं होने का कोई बात नहीं है। तो आप सीबीटी वन के लिए एकदम टेंशन न लें तो ज्यादा बेहतर है। अब आते हैं सिलेबस फॉर सीबीटी वन। इसमें मैथ रहेगा आपका, रीजनिंग रहेगा आपका, साइंस रहेगा आपका और general awareness and current affairs रहेगा। साइंस में फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो तीनों रहेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो तीनों रहेगा इसमें, ये भी ध्यान देने वाली बात है। और general awareness and current affairs आपका रहेगा, मैथ, रीजनिंग, साइंस यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायो और general awareness and current affairs. बच्चे कहते हैं नहीं सर सिर्फ फिजिक्स पूछेगा, ऐसा नहीं है सर। सीबीटी वन का जो सिलेबस है उसमें ये चारों है। उसके बाद दूसरे चरण के लिए चुने जाने वाले उम्मीदवारों की कुल संख्या एएलपी और TECHNICIAN में समुदायवार कुल रिक्ति का पंद्रह गुना होगा। अगर मान लीजिए कि टोटल वैकेंसी 100 है तो 1500 लोग सीबीटी वन में चुने जाएंगे, यानी पंद्रह गुना रिजल्ट दिया जाएगा। जितना नंबर ऑफ वैकेंसी है उसका पंद्रह गुना रिजल्ट यहां दिया जाएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं सेकंड स्टेज सीबीटी टू पर। सीबीटी टू ही मेन डिसाइडिंग फैक्टर और इसी से मेरिट बनना है। इसमें दो पार्ट हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए का मामला बहुत ही ज्यादा गड़बड़ है, पार्ट बी का मामला तो उससे भी ज्यादा गड़बड़ है, क्योंकि यहीं पर मेनली सर मेरिट बनना है। मेरिट बनना है आपका पार्ट ए से, पार्ट ए से आपका मेरिट बनना है। लेकिन मेरे दोस्त अगर पार्ट बी में, अगर पार्ट बी में अगर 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 आप क्वालिफाई नहीं करते हैं, अगर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं, जो कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहीं पर क्रिएट होता है, क्योंकि बच्चे डिग्री खरीद के लाते हैं, पढ़ते नहीं है, समझ में नहीं आता है, तो पार्ट बी में अगर आप फेल कर गए तो आपको पार्ट बी में, यहां पर अगर पार्ट ए में अगर आपको निन्यानवे नंबर भी है तो आपको फेल मान लिया जाएगा। यानी आपको पार्ट बी में हर हाल में क्वालिफाई करना होगा, 35 परसेंट अंक लाने होंगे, 75 नंबर का एग्जाम होता है, 60 मिनट का समय होता है और 35 परसेंट मार्क्स लाना होता है। 60 मिनट का समय, 75 क्वेश्चन और 35 परसेंट मार्क्स लाना होता है। अगर आप यहां डिस्क्वालीफाई कर जाते हैं तो आपको अगर यहां निन्यानवे नंबर भी आएगा पार्ट ए में तो आप फेल कर जाइएगा। और यही पार्ट बी को हम लोग ट्रेड कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे दोस्त? ट्रेड कहते हैं। और ट्रेड आपका सिर्फ अपने ट्रेड से पूछेगा। 2014 में क्या था, 2014 तक कि सबको सबके ट्रेड से पूछता था, लेकिन 2018 से इसको बदल दिया गया है, अब सिर्फ आपको अपने ट्रेड से ही पूछेगा। तो मेरे दोस्त ये जो ट्रेड वाला पार्ट है, अगर आप यहां क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आप यहां 100 में निन्यानवे भी ले आइएगा तो आप डिस्क्वालीफाई कर जाइएगा। और ये पार्ट बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं, जब वैकेंसी आती है तब पढ़ना शुरू करते हैं। और ये वाला जो पार्ट है ये कम से कम आठ महीने का कोर्स है।
क्योंकि सर आप जो दो साल आईटीआई में पढ़ते हो उसी को यहाँ आठ महीने में आपको पढ़ना होगा, और जब आठ महीने में आप इसको पढ़िएगा तभी आपका काम हो पाएगा। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, अभी तो वैकेंसी है नहीं तो अभी हम पढ़ेंगे नहीं, और लास्ट टाइम में जब वैकेंसी आ जाती है, चूंकि वैकेंसी का इतिहास है, कांग्रेस के टाइम में सर दो साल पर आती थी, बीजेपी के टाइम में या तीन साल पर आने लगी, तो और तीन साल ऑलरेडी हो चुका है। तो सर बिना ड्राइवर TECHNICIAN के ट्रेन नहीं चलाई जा सकती है, ड्राइवर TECHNICIAN चाहिए ही चाहिए। और ड्राइवर TECHNICIAN को मेरे बहुत सारे मित्र हैं जो जेई हैं, मेरे बहुत सारे छात्र हैं जो एएलपी TECHNICIAN में हैं, उनका कहना यह है कि ट्रेन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ड्राइव, कॉन्ट्रैक्ट वाले ड्राइवरों के हवाले नहीं किया जा सकता, नहीं तो पता चला हुगली नदी में कभी और ट्रेन कूद गया। तो सरकार हमेशा बोलती है कि वैकेंसी में कमी लाई जाएगी, लेकिन सरकार साथ में यह बोलती है कि सेफ्टी कैटेगरी की वैकेंसी में कोई कमी नहीं लाई जाएगी। सेफ्टी कैटेगरी में आपका जे जितना भी ऑपरेटिंग पोस्ट है वो सारा आ जाता है, आपका जेई आ गया, ड्राइवर आ गया, TECHNICIAN आ गया, ये सब सेफ्टी कैटेगरी में आता है। इसकी वैकेंसी कभी बंद नहीं होने जा रही है, इसको सरकार ही लेगी, क्योंकि अगर प्राइवेट एजेंसियां इसमें घपला करने लगी तो फिर ट्रेन पता चला हुगली नदी में कूद गया। ठीक है, तो सर बीजेपी का इतिहास है तीन साल पर, साढ़े तीन साल पर वैकेंसी देने का, और कांग्रेस हर दो साल पर वैकेंसी दिया करती थी उस टाइम में। अब सबका अपना अपना फंडा है। और पिछले बार चूंकि 2019 में इलेक्शन था तो वैकेंसी आई थी 2018 में, और इस बार भी 2024 में इलेक्शन है तो 2022 तक में वैकेंसी लास्ट तक में या मिडिल ऑफ द 22 देखने की संभावना पूरी तरह से व्यक्त की जा रही है, क्योंकि फिर पीटी होना, फिर मेंस, फिर साइको होना है। तो मैं था सीबीटी टू में आपको इस पार्ट में क्वालिफाई, ट्रेड वाले पार्ट में क्वालिफाई करना होगा, जहां पर बहुत ज्यादा दिक्कत होती है बच्चों को। फिर हम आते हैं पार्ट ए में। पार्ट ए में आपका 90 मिनट का एग्जाम होगा, 100 क्वेश्चंस होंगे और इसमें मैथ होगा, रीजनिंग होगा, current affairs and general awareness से क्वेश्चंस होंगे, basic science and engineering science, basic engineering science होगा और इंजीनियरिंग ड्राइंग होगा। मेरे दोस्त मैं बता दूं, मैथ का वही सिलेबस है जो सीबीटी वन में था, रीजनिंग का वही सिलेबस है जो सीबीटी वन में था, और करंट अफेयर्स और जीए का वही सिलेबस है जो सीबीटी वन में था। बेसिक इंजीनियरिंग साइंस में फिजिक्स के 10 चैप्टर्स हैं, यानी यहां पर P H Y S I C S यानी फिजिक्स के 10 चैप्टर्स यहां पूछे जाते हैं। आपको मैं बता दूं कि सीबीटी टू में केमिस्ट्री और बायो नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स के 10 चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और साथ में इसमें 6 चैप्टर इंजीनियरिंग ड्राइंग का है। संजोग से पिछली बार इंजीनियरिंग ड्राइंग से मात्र 2 क्वेश्चंस पूछे गए थे।
लेकिन सर कुछ कह नहीं सकते क्योंकि सिलेबस में है, इस बार सेटर का मूड ममकेगा और हो सकता है दस क्वेश्चन पूछ दे। तो सबसे ज्यादा परेशानी यही हुई थी, यहाँ पर बच्चों को बहुत ज्यादा दिक्कत हुई थी। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में सिर्फ हीट से 40 क्वेश्चन ही दोनों मिला के 40 क्वेश्चन पूछना था और सिर्फ हीट से 20 न्यूमेरिकल्स पूछ दिए गए थे मात्र हीट से, और basic science and engineering drawing से मात्र दो क्वेश्चन पूछा गया था और कोई लिमिट ही नहीं था कब किससे क्वेश्चन किसके सेट में आ रहा था। और ट्रेड तो सर कहना ही नहीं था कि मतलब कब कैसे क्वेश्चन को घुमा दिया जा रहा था, पता भी नहीं चल रहा था बच्चों को। तो यहाँ पर सर बहुत बड़ा प्रॉब्लम आपके सामने क्रिएट हो सकता है, यही पार्ट है जिस पर वर्कआउट करने की जरूरत है। और दूसरा, यहाँ पर जो साइंस का लेवल होता है सर, वो ग्रुप डी के लेवल से चार स्टेप ऊपर होता है। आप ये कभी नहीं कह सकते ग्रुप डी का साइंस आपसे बन रहा है तो आपका एएलपी TECHNICIAN का साइंस भी बन जाएगा, यानी फिजिक्स बन जाएगा, ये नहीं होगा मेरे दोस्त। इसका लेवल चार स्टेप ऊपर है, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूँ। और उसके बाद यहाँ पर जो मामला है, यहाँ पर भी सर आपको थोड़ा सा डीप में पढ़ने की जरूरत है। जब आप एग्जाम टाइम में पढ़ते हैं तो इतना ना ऊपरे ऊपर पढ़ लेते हैं कि मामला गड़बड़ा जाता है, और सर फिर एग्जाम हॉल में आप कहते हैं कि सर एक नंबर और आता और काश मैं इसमें क्वालिफाई कर जाता तो यहाँ तो मेरा रिजल्ट हो ही जाता। तो ये सर बड़ा विरोधाभास हो जाता है, तो चूँकि इस पर आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। उसके बाद हम आते हैं साइको में। साइको की अगर हम बात करें तो जो कैंडिडेट एएलपी वाले होंगे वो फिर साइको के लिए अप्लाई करेंगे, साइको का उनका कॉल लेटर आएगा, फिर वो साइको देंगे, वो तो सबसे लास्ट प्रोसीजर हो गया। ट्रेड की अगर हम बात करें, अगर आप खुद से पढ़ना चाहते हैं, हमसे पढ़ना चाहते हैं, दोनों के लिए सर किताबें अवेलेबल हैं। ये मेरी किताबें पहले आती थी अलग पब्लिकेशन से, अब हमारी खुद की पब्लिकेशन से ये किताबें आती है। ये इलेक्ट्रिशियन वालों के, फिटर वालों के लिए और ये इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए, बहुत जल्द डीजल वालों के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए भी किताब अवेलेबल होगी। ये इलेक्ट्रिशियन और इलेक्ट्रिकल दोनों सेम ट्रेड है, ये मैं आपको बता दूँ। और ये डिप्लोमा बीटेक वाले भी इस किताब को पढ़ सकते हैं। और ये है फिटर की किताब, मैकेनिकल डिप्लोमा, मैकेनिकल बीटेक और आईटीआई वाले सबके लिए ये कॉमन किताब है, ये मार्केट में अवेलेबल है। अगर आपको ये किताबें नहीं मिल रही है तो आप इस किताब को सॉपडे डॉट इन से बुक कर सकते हैं, सॉपडे डॉट इन से बुक कर सकते हैं, इस पे हमारी किताबें अवेलेबल है, ठीक है। और रही बात हमारे बैचेस की, हमारे बैच के लिए आप आस ऑफिशियल एक वेबसाइट है हमारा, सॉरी एप्लीकेशन है आस ऑफिशियल, जिसपे आपको बैच मिल जाएगा। इसको डाउनलोड कीजिए और इसमें सारे बैचेस आपको एएलपी का फुल फाउंडेशन भी मिल जाएगा और ट्रेड का अलग से बैच मिल जाएगा, साइंस का अलग से बैच मिल जाएगा, जिस चीज का आप बैच खोजिएगा वो आपको मिल जाएगा। एएलपी फुल फाउंडेशन भी अवेलेबल है और अलग-अलग तरीके के बैच, ट्रेड के स्पेशल बैच अवेलेबल है। और एएलपी फुल फाउंडेशन में हम आपको पूरा पढ़ा देंगे, पीटी, मेंस, ट्रेड व्रेड सब।
जिसका कि चौदह सौ निन्यानवे अभी फ़ी है तो आप उसको भी सर्च कर सकते हैं, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मामला यह है कि आज नहीं तो कल आपको पढ़ना है तो आप कोशिश कीजिए कि अभी से इसमें लगे, जिनके पास भी ये क्वालिफिकेशन है। मेरा मानना है कि जिन्होंने आईटीआई किया है उसकी जॉब ना लगे, ऐसा असंभव है। उसका जॉब लगना ही लगना है, समझ लो उसकी मर्ज़ी के खिलाफ भी आपका जॉब लगेगा। क्योंकि आईटीआई करने के बाद सर बहुत आसान रास्ता है, कंडीशन सप्लाई कि आपके अंदर डेडिकेशन होना चाहिए। अगर आपने आईटीआई कर रखा है और डिप्लोमा या बीटेक वालों बच्चों वाले बच्चों के लिए भी ये बहुत ही आसान रास्ता है। मतलब ये नहीं कहते हैं कि बहुत आसानी से रसगुल्ला मिल गया, वही वाला स्थिति है। और एक एक एएलपी की सैलरी सर एक एक लाख रुपए है, तो आप सर बहुत अधिक धन भी अर्जित कर सकते हैं और अपने माता पिता को खुश भी रख सकते हैं। मैंने कहा पहले होगा सीबीटी वन जो क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसको मेरिट से कोई लेना देना नहीं, फिर होगा सीबीटी टू, सीबीटी टू में पार्ट ए पार्ट बी होगा, पार्ट बी में ट्रेड होगा, पार्ट ए में आपका नॉन टेक होगा, नॉन टेक में आपको हमने सिलेबस बताया, पार्ट बी में ट्रेड में आपको क्वालिफाई करना होगा, अगर आप क्वालिफाई नहीं करते तो पार्ट ए आपका चेक नहीं होगा। ठीक है, तो ये कुल मिला के मामला है। अब पार्ट ए सीबीटी वन के लिए आपको टेंशन नहीं लेना है, मेनली आपको सीबीटी टू पर अभी से कम, चूंकि ये सर आठ महीने का सिलेबस है, सात से आठ महीने इसमें लगते हैं, और जब वैकेंसी आ जाएगा तो आठ महीने का समय आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि इलेक्शन रहेगा सेंट्रल गवर्नमेंट का, तो वहां पर थोड़ी सी ज्यादा दिक्कत आपको देखने को मिलेगी, जैसा कि हमने पिछली बार देखा था। Thank you very much. और ये एक लाइन मैं जोड़ देना चाहूंगा सर, एएलपी TECHNICIAN का रास्ता हम ही से होकर गुजरता है, क्योंकि सर इसमें फिजिक्स के दस चैप्टर्स बड़े ही इंपॉर्टेंट है, ट्रेड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंजीनियरिंग ड्राइंग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और भारतवर्ष में मैं इसी के लिए जाना जाता हूं। और मैं कोशिश करूंगा कि जब भी आप हमसे जुड़े आपको 100% सेटिस्फैक्शन देने का काम करूंगा। जब भी मैं ये पढ़ाता हूं तो मैं प्रैक्टिकली चीजों को करके दिखाता हूं। मैं मोटर अगर रहेगा तो मोटर मैं आपको चला के दिखा दूंगा, जनरेटर मैं आपको क्लास में चला के दिखा दूंगा, और आपके बोर्ड पे एनिमेशन चलते रहेगा, एनिमेशन रहेगा, प्रैक्टिकली भी मोटर चलेगा, तब जाके चीजें आपको समझ में आएगी। फाइल मैं आपको करके दिखा दूंगा। और अगर आप फाइल कार्ड पढ़ते हैं, फाइल पढ़ते हैं, हेक्सा पढ़ते हैं, हैमर पढ़ते हैं, तो सारा चीज मैं आपको क्लास में दिखा दूंगा कि बाबू देखो ये हैमर है, और बाबू देखो यहां पर ये फिगर में ये हैमर है, लेद मशीन में आपको चलता हुआ एनिमेशन में दिखाता हूं, तो आपको ज्यादा से ज्यादा समझ में आता है। हमारा अपना अंदाज है सर एएलपी TECHNICIAN को पढ़ाने का, उसको हैंडल करने का। Thank you very much, love you all, नमस्कार। हमारी ऑफलाइन कोचिंग भी है सर, आस एजुकेशन सेंटर, कहां? SK Jha campus, Patna, Bihar, Musallahpur Haat main gate, Mahendru के सामने। Thank you very much, love you all.